Hello everyone, how are you? I hope everyone is fine. आज हम इंग्लिश की बुक मैरीगोल्ड की क्लास टू में यूनिट टेन में एक poem है उसको रीड करते हैं। ये poem है Strange Talk. Strange Talk माने अजीब बातें। तो चलिए इसको रीड करते हैं। A little green frog lived under a log and every time he spoke, instead of saying good morning, he only said croak croak. A duck lived by the waterside and little did he lack, but when we asked how do you do, he only said quack quack. A little pig lived in a sty as fat as he could be, and when he asked for dinner, he cried aloud, wee wee. Three pups lived in a kennel and loved to make a row, and when they meant, may we go out, they said, bow bow, bow bow. If all these animals talked as much as little girls and boys, and all of them tried to speak at once, wouldn't it make a noise? चलिए एक बार इसको हम फिर से रीड, रीड करते हैं और समझते हैं। हमने सबसे पहले रीड किया था, a little green frog lived under a log and every time he spoke, instead of saying good morning, he only said croak croak. तो यहाँ इसका मीनिंग है कि एक छोटा सा हरा मेंढक है, फ्रॉग है, जो एक लॉग के नीचे रहता है और हर बार जब वो बोलता है तो गुड मॉर्निंग कहने के बजाय वो क्या बोलता है, वो कहता है क्रॉक क्रॉक। उसके बाद एक प्यारी सी डक दिखाई है और उसके बारे में क्या टॉक है, A duck lived by the waterside and little did he lack, but when we asked, how do you do, he only said quack quack. कि एक डक है जो पानी के किनारे पर है और उस वहाँ पर वो बहुत खुश है। But when we asked how do you do, he only said quack quack. जब हम उससे पूछते हैं कैसे हो तो वो कहती है quack quack. A little pig lived in a sty as far sorry as fat as he could be, and when he asked for dinner he cried aloud wee wee. कि एक छोटा सा पिग है, सुअर पिग, जो अपने घर में स्टाई में रहता है और खूब मोटा है, इतना मोटा है जितना मोटा वो हो सकता है, यानी कि वो खूब मोटा है। और जब उससे डिनर के बारे में पूछा जाता है, यानी खाने के बारे में पूछते हैं, तो वो कहता है वी वी। इसका मीनिंग वो खुश होके और खाने के लिए कहता है। इसके बाद है three pups lived in a kennel and loved to make a row.
कि तीन पपीज़ हैं, डॉग के बेबीज़, वो अपने घर, उनका घर क्या है? कैनल, कैनल में रहते हैं। और जब उनसे, जब उन्हें कहना होता है या पूछना होता है कि हम बाहर जा सकते हैं, तो वो क्या कहते हैं? वो ये नहीं कहते कि मे वी गो आउट, वो कहते हैं बाउ वाओ बाउ वाओ। अब इसके बाद है if all these animals talked as much as little girls and boys and all of them tried to speak at once, wouldn't it make a noise? कि ये जितने भी एनिमल्स हैं जो Strange Talk करते हैं, इनको उसी तरह से बोलना हो जैसे गर्ल्स एंड बॉयज़ बोलते हैं, और इन्हें एक बार बोलने का मौका मिले तो ये कितना शोर मचाएंगे। इनकी अलग-अलग जो आवाज़ें हैं जिन्हें हमने Strange Talk कहा है, वो अपनी भाषा में जो बातें करते हैं उससे एक अच्छा खासा शोर मचेगा। तो चलिए इसमें हमने कौन से न्यू वर्ड्स देखे हैं उनको पढ़ते हैं। Instead, lack, sty, kennel, row, meant. ये न्यू वर्ड्स हैं जिनको हमने यहाँ पर रीड किया। तो इसको आप फिर से रीड करिए, प्यारी सी poem को दोबारा से सुनिए और एंजॉय कीजिए। Happy learning everyone.